नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र। मसला है आज हरियाणा के युवाओं ने ट्रेंड चला रखा है सोशल मीडिया पर और इंडिया में ट्रेंड कर रहा है। Trending में है hashtag H S S C system fail और चार पांच लाइनें उन्होंने लिखी हैं, वो भी मैं आपको सुनाता हूं। Trending क्यों चला रखा है आपको पता है, जो अभी हालिया पुलिस भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हुआ, उसके बाद रद्द कर दिया गया, उन सारी बातों को लेकर और चार पांच लाइनें जो उन्होंने लिखी हैं मैं आपको सुनाता हूं। वो है, भर्ती निकले तो इम्तिहान नहीं। सुनिएगा ध्यान से, भर्ती निकले तो इम्तिहान नहीं, परीक्षा हो तो परिणाम नहीं, लीक करवाने का इनका काम वही, परिणाम निकले तो ज्वाइनिंग का नाम नहीं, आखिर क्यों युवाओं का सम्मान नहीं। ये चार पांच लाइनें इन्होंने लिखी हैं और टैग किया है हरियाणा के मुख्यमंत्री और बड़े नेताओं को। अगर आप भी इन लाइनों से इत्तेफाक रखते हैं तो आप भी कमेंट करके यस लिखेंगे। और अभी मैंने चेक किया जो Trending कर रहा है ट्विटर पर, ये जो इनका हैशटैग है, एक लाख ग्यारह हजार से ज्यादा ट्वीट हो चुके हैं आज इस पर, और ये संख्या और भी बढ़ सकती है। और इसी को लेकर आज अलग-अलग शहरों में, हरियाणा के अलग-अलग शहरों में नौजवानों ने प्रोटेस्ट भी किया है। काफी तस्वीरें आई हैं, रानिया में प्रोटेस्ट हुआ है और भी कई जगह, कई शहरों में प्रोटेस्ट जो है हुआ है। और युवा, हरियाणा के युवा जो नौकरी की तलाश में हैं, पढ़े लिखे हैं, लेकिन ये जो नौकरियों वाला सिस्टम है या नौकरियों के लिए जो परीक्षा ली जाती है, वो जो सिस्टम है कई बार जो है लीक हो चुके हैं पेपर। इनका ये कहना है कि 28 बार पेपर लीक हो चुका है। मतलब जो युवा हैं वो इम्तिहान की तैयारी करेगा या लड़ाई करेगा, ये भी उन्होंने लाइन बीच में लिखी है। तो युवा इन सब बातों को लेकर आज सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, मैदान में भी एक्टिव हैं, यानी प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर Trending में उन्होंने ला दिया है hashtag H S S C system fail. और वहीं आपको पता चल गया होगा, अभी तक कैथल पुलिस ने तेरह लोगों को इस सिलसिले में पकड़ा है। ये जो पुलिस भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हुआ, तेरह लोगों को पकड़ा है। और बड़ा खुलासा ये हुआ है कि एक करोड़ रुपए की डील हुई थी, जो इसमें मुख्य आरोपी कैथल से पकड़ा गया है, जिसका नाम नरेंद्र है। उसका यह कहना है पुलिस पूछताछ में कि एक करोड़ रुपए में उसने डील की थी।
यानी जब बिल्कुल सही वही पेपर आएगा तो एक करोड़ रुपए का वो भुगतान करेगा। और ये जो मुख्य आरोपी है ये फिर आगे बेच रहा था वो आंसर की को, और इसने आगे जो बेची, जो वहां एक एकेडमी चलाता है रमेश नाम का युवक, उसको बेचा। हो सकता है 10, 12, 15 लाख में उसको बेचा, फिर और लोगों के साथ बातचीत हुई। ये रेट जो चल रहा था 10, 12, 15, 18 लाख रुपए का रेट जो है ये हरियाणा में चल रहा था। और पुलिस ने जांच में पूछताछ करते हुए आगे आगे तेरह लोगों को अभी तक गिरफ्तार कर लिया है कैथल की पुलिस ने। और वहां के एसपी का यह दावा है कि हम कड़ियों को जोड़ रहे हैं। पहले बात सुन लीजिएगा थोड़ी सी उनकी, फिर मैं आगे बात को बढ़ाता हूं।
अभी तक जैसे पता चला है कि नरेंद्र ने यहाँ पर कैथल में सप्लाई की थी रमेश को और अन्य लोगों को भी। तो जो इनकी डील हुई थी, नरेंद्र ने जहाँ सर वो जहाँ से वो की ली, उन लोगों की एक करोड़ में डील हुई थी कि एक करोड़ रुपए वो देंगे, वो भी जब पेपर की सही प्रूव हो जाएगी उसके बाद। तो उसमें पुलिस आगे की जांच कर रही है। इन्होंने जो नीचे डील की थी रमेश ने और बाकी कैंडिडेट्स ने, इन्होंने 12 से 18 लाख जितने भी जो लोग मिले इस प्रकार से डील की थी। जो नरेंद्र है उसने 10 लाख में की थी, रमेश ने फिर उसको किसी को 12 लाख में, किसी को 13 लाख में, इस प्रकार से कई कैंडिडेट से डील की थी। जो पेपर लीक हुआ वो रमेश को छः तारीख को शाम को मिल चुका था। जो पुलिस है वो कड़ियाँ जोड़ते हुए जहाँ जहाँ से लीक हुई है उस अहम कड़ियों को जोड़ते हुए आगे बढ़ रही है और हम उस तक पहुंचना चाहेंगे जल्दी से जल्दी, जहां से ये सोर्स है, जहां से ये एक्चुअल में लीक हुई और इनके पास पहुंची और फिर किस प्रकार से इसकी इसको बांटा गया और इसकी क्या डील हुई।
तो सुना आपने, यानी कैथल के एसपी का दावा है कि वो कड़ियों को जोड़ रहे हैं और आगे आगे वो वहां तक पहुंचेंगे, यहां मतलब जहां से ये शुरुआत हुई है। और हम भी इस बार उम्मीद करते हैं कि इस बार आखिरी छोर पर बैठे उस व्यक्ति तक पुलिस पहुंचनी चाहिए, क्योंकि पता लगना चाहिए कि यह कहां से मामला चलता है, इसमें कौन लोग इन्वॉल्व हैं, कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं इस मामले में, क्योंकि यह पहला मामला नहीं है, इससे पहले कई बार पेपर लीक हो चुका है, है ना, आप सबको पता होगा। और क्या गुजरती है जो युवा पेपर की तैयारी करते हैं इतने लंबे समय तक और पेपर देने जाते हैं और उसके बाद उनको पता चलता है कि पेपर तो लीक हो गया। तो आप जरा सोचिएगा, और फिर वो मामला लटक जाता है, मतलब कितना समय वो मामला जो है वो लटक जाता है, फिर कई साल लग जाते हैं दोबारा जब परीक्षा होती है तो। तो ये मसला बड़ा है।
जो आज ट्रेंड कर रखा है, हरियाणा के युवाओं ने ट्रेंड किया है सोशल मीडिया पर, और वहीं पुलिस ने तेरह लोगों को पकड़ लिया है। आगे जांच उनकी चल रही है, देखते हैं उनकी जांच कहां तक जाती है और कौन-कौन लोग इसमें और सामने आते हैं। सो दोस्तों, आपने इस मसले पर अपनी राय देनी है। ये जो आज Trending वाला जो हमने आपको बताया, जो लाइनें लिखी गई, उससे आप कितने सहमत हैं? क्या ये हरियाणा में यही चल रहा है? और बाकी जो तेरह लोग पकड़े गए, आपको क्या लगता है कि इस बार बात बन जाएगी, उस आखिरी जो व्यक्ति है उस तक पुलिस पहुंच जाएगी? आपने कमेंट करके अपनी राय जरूर देनी है और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के जो मसले हैं जो आम लोगों से जुड़े हुए हैं, युवाओं से जुड़े हुए हैं, उन पर जो रिपोर्ट होती है वो आप तक पहुंचे, तो फिर आपने इस चैनल यानी The Masla को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो जरूर करना है यूट्यूब पर और फेसबुक पर, ताकि जो हमारी अगली वीडियो, अगला मसला होगा वो आप सब तक उसी समय पहुंच जाए। धन्यवाद, नमस्कार।